हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे, स्वस्थ होंगे। तो आज की जो रीडिंग है ये हम करने वाले हैं, देखेंगे कि आपके जो पार्टनर है वो आज शाम को क्या फील कर रहे थे आपके लिए। ठीक है, रीडिंग का टॉपिक हमारा यही रहेगा, आज शाम वो क्या फील कर रहे थे आपके लिए और क्या कुछ उनकी एनर्जीज थी, क्या कुछ उनकी फीलिंग्स थी, इमोशंस थे, सारी चीज़ें हम देखने वाले हैं आज के अपनी इस रीडिंग में। सो आप लोग मेरे साथ बने रहिएगा और ध्यान रखिएगा कि ये रीडिंग एक जनरल रीडिंग है, कलेक्टिव है, इस बात का पूरा ख्याल रखना है आपको, ठीक है। सो फुल फोकस कीजिएगा आप कार्ड्स के ऊपर। जब मैं रीडिंग करती हूँ, जब मैं सफल करूँगी, आपको पूरा फोकस रखना है, ठीक है। और जो लोग भी मुझसे पर्सनल tarot रीडिंग लेना चाहते हैं या फिर क्लासेस लेना चाहते हैं वो लोग कांटेक्ट कर सकते हैं स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे। अगर बाई चांस स्क्रीन पे नंबर नहीं दिख रहा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर आपको मिल जाएगा मेरा, वहाँ से आप लोग कांटेक्ट कीजिए। और आप लोग पेड रीडिंग के लिए कांटेक्ट करते हैं, कांटेक्ट ज़रूर कीजिए, लेकिन ये आप लोग भूल जाते हैं कि पेड रीडिंग होती है। ये पेड रीडिंग का मतलब कि चार्जेस लगते हैं, लेकिन कुछ लोग जो हैं नहीं समझते हैं, बेवकूफ़ है शायद कुछ लोग वैसे, या फिर जो है उनको फ्री का माल चाहिए, जो फ्री में जो है ना चाहते हैं कि उनका हर काम हो। तो फ्री वाले लोग बिल्कुल भी कांटेक्ट ना करें, क्योंकि एनर्जी को एक्सचेंज करने में बहुत हमें एफर्ट्स डालने होते हैं और कुछ लोग ऐसे होते हैं जो लोग नहीं समझते हैं। तो कहते हैं ना कि बेवकूफ़ों को समझाने से कोई फ़ायदा नहीं है, है ना। तो वैसे लोगों को मैं बेवकूफ़ ही कहूँगी, क्योंकि साफ साफ लिखा गया है कि ये जो है रीडिंग पेड रीडिंग होती है, ठीक है। तो मैं आपसे यही गुजारिश करूँगी। चलिए फिर आ, करते हैं रीडिंग को स्टार्ट। ये एक बहुत जल्दी बहुत ज़रूरी इन्फॉर्मेशन थी, इसलिए मैंने आपको देना ज़रूरी समझा, क्योंकि जो लोग हैंडल करते हैं हमारा व्हाट्सअप, उन लोगों को गलत तरीके से बात करना ये गलत है, है ना। तो प्लीज़ ये स्टॉप कीजिए आप लोग। फ्री रीडिंग वाले बिल्कुल भी कांटेक्ट ना करें, हम पेड रीडिंग सिर्फ करते हैं, सिर्फ और सिर्फ पेड रीडिंग। ओके, गाइड करें एंजल्स, यूनिवर्स, एंसेस्टर्स, मुझे गाइड करें, मेरे व्यूवर्स के लिए मुझे गाइड करें, मेरे व्यूवर्स के लिए मुझे गाइड करें एंजल्स, मेरे व्यूवर्स के लिए मुझे गाइड करें एंजल्स। यस यस, मेरे व्यूवर्स के लिए मुझे गाइड करें। Okay okay, very nice, very nice. Okay, so देखते हैं, कार्ड्स निकालते हैं आपके लिए हम। Okay, thank you universe, thank you angels, thank you, thank you, thank you so much. Okay, thank you, very nice. Okay, vast and vista का कार्ड है, protected by angels.
Okay, choosing your path, fogged in, and last card है impasse, bottom of the deck. Okay, distant thunder. आपके पार्टनर थोड़ा सा ना, थोड़ा सा, थोड़ा सा आज मुझे डरे हुए से फील हो रहे हैं। ऐसा लगता है जैसे कि डर थोड़ा सा, जैसे होता है ना कि अचानक से कुछ चीज़ें होती हैं तो हम इंसान डर जाते हैं, तो वो थोड़ा सा मुझे नज़र आ रहा है। अचानक से थोड़ा सा चेंज हो जाना, जिससे हम कुछ लोग ऐसे हैं जो कि उसको जो है पकड़ नहीं पाते हैं, ऐसी भी मुझे एनर्जी फील हो रही है। ठीक है, मुझे ऐसा फील हो रहा है आपके कार्ड्स में कि आपके और आपके पार्टनर के बीच में है ना रिलेशनशिप ऐसा दिख रहा है जैसे कि काफ़ी ज़्यादा हीलिंग की ज़रूरत है यहाँ पे। ऐसा मुझे फील हो रहा है कि यस, हीलिंग की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत है। यहाँ की एनर्जी के अनुसार से हीलिंग काफ़ी जो है ना ज़रूरत है। और मुझे लगता है कि आप लोग का डिस्टेंस रिलेशनशिप भी है। ठीक है, डिस्टेंस रिलेशनशिप भी मुझे नज़र आ रहा है। और साथ ही साथ मुझे ऐसा लग रहा है जैसे कि ये जो रिश्ता है ना, ये काफ़ी अच्छा होने के चांसेस हैं आपके पार्टनर को आज शाम को फील हो रहे हैं कि रिश्ते में काफ़ी कुछ चांसेस हैं कि सही हो सकते हैं। ये पर्सन के सामने एक तरीके से आज शाम को एक बेस्ट अपॉर्चुनिटी आई, ऐसा इस पर्सन को लगा है कि यस, बेस्ट अपॉर्चुनिटी रही है मेरी लाइफ में। और ये पर्सन काफ़ी ज़्यादा क्लियर हैं, काफ़ी ज़्यादा क्लियर हैं। मैं देख पा रही हूँ कि जो पर्सन है आपको जब भी देख रहे हैं, सो यस, इस पर्सन को लग रहा है कि यस, काफ़ी बेहतर है, काफ़ी ज़्यादा बेहतर है। जो भी चीज़ें चल रही हैं, जो भी चीज़ें हो रही हैं, एक नई एनर्जी के साथ, एक नई तरीके की ऊर्जा के साथ जो है ना यहाँ पे दिख रहा है। एकदम से चीज़ें दिख रही हैं कि यस, रिलेशनशिप काफ़ी बेहतर हो सकता है, रिलेशनशिप काफ़ी बेहतर है आप दोनों का। आप दोनों के लिए ये जो रिलेशनशिप है काफ़ी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, ये पर्सन को फील हो रहा है। यस, मुझे ऐसा फील हो रहा है ना कि आपके पार्टनर को जो है आप चाहिए और ऐसा लगता है जैसे कि पर्सन बहुत स्लोली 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 ही सही, लेकिन आगे बढ़ने की चाहत रखते हैं, आगे बढ़ने की एनर्जी को ये पर्सन फील कर रहे हैं।
ये पर्सन परफेक्ट टाइम लेना चाहते हैं, एक क्लियर टाइम लेना चाहते हैं और मैं देख पा रही हूँ कि ये पर्सन जो चीज़ें जो है शायद ये पर्सन आगे नहीं बढ़ा पा रहे हैं, उन सारी चीज़ों को भी जो है करने की चाहत रखते हुए दिखाई दे रहे हैं। ये पर्सन का दिख रहा है कि इनकी लाइफ में एक एक करके एक एक करके जो मिस्ट्री आ रही है ना, ये जो इनका दिनचर्या जो पूरी तरीके से घूम जा रहा है, ये काफ़ी अलग है। ये जो पर्सन है, इस पर्सन को थोड़ा सा अपने आप को चेंज करना है। ये पर्सन की फीलिंग्स हैं कि यस ये पर्सन अपने आप को थोड़ा सा चेंज करेंगे। मुझे यहाँ पे ये भी दिख रहा है जैसे कि कुछ चीज़ें जो है ना यहाँ पे होती हुई दिखाई दे रही हैं। और यहाँ पे ये भी दिख रहा है कि जैसे कि इस पर्सन को पहले आ, समझ में नहीं आ रहा है कि मेरी ज़िंदगी जा कहाँ रही है, मैं कहाँ जा रहा हूँ, मैं अपने रिश्ते को सही करना चाहता हूँ या इस रिश्ते को छोड़ देना चाहता हूँ। सो ये पर्सन थोड़ा सा कन्फ्यूज़न में थे, ठीक है, बट मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ कि यहाँ पे अभी भी थोड़ा सा है कि क्या करूँ मैं, है ना। एक जो होता है ना कि कन्फ्यूज़न, मेरी ज़िंदगी कहाँ को मुझे लेके जा रही है, जिस तरफ लेके जा रही है मुझे उसी तरफ जाना पड़ेगा, मेरा अपना कोई व्यू नहीं है, ये पर्सन की एनर्जी है, ठीक है। ये पर्सन काफ़ी ज़्यादा सोच रहे हैं, फील कर रहे हैं। मैं देख पा रही हूँ कि ये जो पर्सन है ना आपके, बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं, फील कर रहे हैं। और मैं ये भी देख पा रही हूँ जैसे कि ये जो रिश्ता है ना, ये काफ़ी ज़्यादा जो है काफ़ी ज़्यादा जो है ना यहाँ पे स्टक पड़ा हुआ है। इस रिश्ते में कोई इम्प्रूवमेंट नहीं है, कोई कुछ नहीं है। ऐसा लगता है जैसे कि ये रिश्ता जो है ना एक जैसे होता है ना कि जगलिंग कर रहा है। सो ये एनर्जी मुझे नज़र आ रही है। यस, मुझे ऐसा लगता है जैसे कि आपके पार्टनर ने कहीं कई बार जो है यहाँ पे क्लैरिटी नहीं दी है, कई बार जो है इस पर्सन ने आपको बोला नहीं है, बताया नहीं है, अपने दिल की फीलिंग्स नहीं बताई हैं, अपने दिल के इमोशंस नहीं बताए हैं। सो यस, मुझे ऐसा लग रहा है, ऐसी फीलिंग्स मुझे नज़र आ रही हैं, ठीक है। मुझे यहाँ पे ये भी दिख रहा है जैसे कि आप के जो पार्टनर है ना अपने पाथ को चूज़ करना चाहते हैं। ऐसा लगता है जैसे कि ये पर्सन आगे बढ़ने से पहले एक जो फूक फूक के कदम होता है ना वो वो रखना चाहते हैं आपके पार्टनर, फूक फूक के कदम रख करके और तभी जो है ये पर्सन आगे बढ़ना चाहते हैं। ऐसी एनर्जी मैं देख पा रही हूँ। मुझे ऐसा दिख रहा है जैसे कि ये पर्सन जो है ना अपनी लिमिटेशंस के साथ जो है आगे बढ़ना चाहते हैं। ये पर्सन की एनर्जी में ये मुझे ये भी दिख रही है जैसे कि जो पर्सन है ना इस सिचुएशन के अकॉर्डिंग आगे बढ़ना चाहते हैं, जो भी सिचुएशन है उसके अकॉर्डिंग आगे बढ़ना चाहते हैं। और मैं ये भी देख पा रही हूँ कि ये पर्सन जो है ना ऐसे वैसे आपको हल्के में नहीं लेना चाहते हैं। ये पर्सन का ऐसा दिख रहा है जैसे कि आपके और आपके पार्टनर के बीच में सब कुछ सब कुछ इधर उधर हो गया है। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है, मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि यस आपके और आपके पार्टनर के बीच का जो कहते हैं ना कि आ, दोनों के स्टार्स काफ़ी अलग हो सकते हैं, ऐसा इस पर्सन को फील हो रहा है। इस पर्सन को एस्ट्रोलॉजी में भी काफ़ी ट्रस्ट है, ठीक है। ये पर्सन किसी एस्ट्रोलॉजर से मिलते होंगे या इनका एक मानना होगा कि हमें जो भी करना चाहिए ना एंजल्स के थ्रू करना चाहिए और एंजल्स की बातें माननी चाहिए, एंजल्स की सुननी चाहिए। एंजल्स के ऊपर काफ़ी ज़्यादा भरोसा है इस आपके पार्टनर को। देखिए यहाँ पे मुझे ये भी फील हो रहा है कि ये पर्सन फील कर रहे हैं कि माना कि रिलेशनशिप में ये पर्सन फेल हो गए, माना कि अभी ये पर्सन सक्सेसफुल नहीं है, रिलेशनशिप में सक्सेसफुल नहीं है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि आगे ये पर्सन ट्राई नहीं कर सकते हैं, ट्राई कर सकते हैं, ट्राई कर सकते हैं ये पर्सन। सो यस, आपके जो पार्टनर हैं काफ़ी ज़्यादा अपनी एनर्जी को शिफ्ट करते हुए दिखाई दे रहे हैं। ये पर्सन जो है टाइम टू टाइम जो है ना इस पर्सन के अंदर चेंजेस आ रहे हैं। ये पर्सन अपने आप को है ना, अपने आप को चेंज करते हुए दिखाई दे रहे हैं। यहाँ पे दिख रहा है कि ये पर्सन सारी चीज़ों को सही कर सकते हैं, बस इनको जो है ना आ, सही गाइडेंस की ज़रूरत है, सही तरीके से चीज़ें जो है ना चलनी चाहिए। मुझे ऐसा फील हो रहा है, ऐसी एनर्जी आ रही है। यहाँ पे ये भी दिख रहा है जैसे कि लाइफ में हर तरीके की एनर्जी आनी चाहिए। यहाँ पे दिख रहा है कि जो भी चीज़ें हुई हैं, अचानक से जो भी चीज़ें हुई हैं, है ना, ये अनएक्सपेक्टेड हैं, ठीक है। और मुझे लगता है कि आपके और आपके पार्टनर के बीच में ना जब भी कुछ होता है बड़ी जल्दबाजी में होता है। ऐसा लगता है जैसे कि सब कुछ प्री प्लान्ड है, है ना, ऐसा आपको लगता है कभी-कभी, लेकिन ऐसा नहीं है। ये पर्सन बहुत जल्दबाजी में जो है ना जो भी आ, करते हैं या जो भी अभी तक डिसीज़न लिया है, बड़े जल्दबाजी में इन्होंने डिसीज़न लिए और वो डिसीज़न सही है गलत है इस पर्सन ने कभी नहीं सोचा, ठीक है। उस समय के लिए इस पर्सन को लगा कि सही है, लेकिन वो सही निकलेगा नहीं निकलेगा फ्यूचर में, ये इस पर्सन को नहीं पता होता था। सो यस, ये जो पर्सन है काफ़ी ज़्यादा सोच रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा क्लियर हैं। ये पर्सन को जो है अब अब जो है ना एंजल मैसेजेस भी मिलने लगे हैं। अब मुझे ऐसा लगता है जैसे कि अब जो है ये पर्सन सेफ फील करने लगे हैं कि इनकी कोई हेल्प कर रहा है, इनकी कोई ना कोई हेल्प ज़रूर कर रहा है जिसकी वजह से ये पर्सन आगे बढ़ रहे हैं या चीज़ों को देख रहे हैं, है ना। ये किसी को गाइड भी करते हुए दिखाई दे रहे हैं। ऐसा लगता है ना जैसे आपके पार्टनर को काफ़ी प्रोटेक्टेड फील होता है कि यस मैं प्रोटेक्ट हूँ एंजल्स के द्वारा, मेरे लव लाइफ में हो या फिर फाइनेंस में हो, करियर में हो, हर एक चीज़ में एंजल्स ही हेल्प करती हैं या करते हैं, ठीक है। इस पर्सन की काफ़ी ज़्यादा मैं कहूँगी कि आप दोनों के रिलेशनशिप में ही जो है ना एंजल्स का अहम रोल मैं देख पा रही हूँ। सो यस, मैं देख पा रही हूँ यहाँ की एनर्जी के अनुसार से यहाँ की रिलेशनशिप में एक बहुत ही प्यारा सा खूबसूरत सा एक एक रिलेशन मैं देख पा रही हूँ, ठीक है। मैं देख पा रही हूँ कि यहाँ का जो रिश्ता है ना, ये रिश्ता आ, कहते हैं ना कि आगे बढ़ जाना, ठीक है। सो यस, मुझे ऐसा फील हो रहा है। ये पर्सन को एक नई राह दिख रही है आपके पास आने की, एक नई उम्मीद दिख रही है। ऐसा लगता है कि अब ये पर्सन जो है आएंगे तो सब कुछ सही कर लेंगे, सब कुछ सही कर लेंगे, अपने अनुसार से ये पर्सन कर लेंगे, सब कुछ अपने अनुसार से ये पर्सन जो भी डिसीज़न लेंगे या जो भी करेंगे, ये पर्सन सब कुछ अपने अनुसार से ही करेंगे, ठीक। इसमें किसी की इनको हेल्प नहीं चाहिए, इसमें किसी की जो है ना इनको गाइडेंस नहीं चाहिए, ठीक है। इनको सिर्फ और सिर्फ आपकी नीड है, सिर्फ और सिर्फ आपकी नीड, जो कि मुझे काफ़ी ज़्यादा दिखाई दे रही है। यस, मुझे ऐसा फील हो रहा है आपके कार्ड्स में, मुझे काफ़ी अच्छी एनर्जी दिखाई दे रही है। ऐसा लगता है जैसे कि आपके साथ जुड़ करके, आपके साथ आ करके इस पर्सन को एक पॉजिटिव वाइब फील होती है। ओके, गाइड करें angels. Okay, wheel of fortune. So मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि ये पर्सन को एक नई उम्मीद दिख रही है और ये पर्सन जिस तरीके से देख रहे हैं, इनको लगता है कि शायद हमारा रियूनियन हो जाए, हमारा लक एक दूसरे के साथ आ जाए, हम दोनों एक दूसरे के साथ आ ही जाएं, ऐसा इस पर्सन की फीलिंग्स मुझे नज़र आ रही है। आपके पार्टनर काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव हो रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव होकर के चीज़ों को सोचते हुए दिखाई दे रहे हैं। और आ, मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि आपके और आपके पार्टनर के बीच में एक प्यारी सी खूबसूरत सी एनर्जी है ना, आ, एक प्यारी सी खूबसूरत सी एनर्जी मुझे दिखाई दे रही है, जो कि दिख रही है डिवाइन टाइमिंग की। सो यस, ये जो पर्सन है ये डिवाइन टाइमिंग का वेट भी करते हुए दिखाई दे रहे हैं। और मैं यहाँ पे ये भी देख पा रही हूँ जैसे कि आपका और आपके पार्टनर के बीच में जो है ना रिश्ता काफ़ी बेहतर है, काफ़ी ज़्यादा बेहतर है। मैं देख पा रही हूँ कि इस रिश्ते का फ्यूचर आपके पार्टनर को लगता है कि इससे अच्छा जो है ना फ्यूचर तो बन ही नहीं सकता, इससे अच्छा तो फ्यूचर हो ही नहीं सकता। आपके पार्टनर की फीलिंग्स हैं ये। ओके, मुझे गाइड करें एंजल्स। यस, मुझे गाइड करें एंजल्स। या या गाइड करें। The hangman, यहाँ पे देखिए आपके पार्टनर को फ्यूचर तो दिख रहा है आपके साथ, फ्यूचर तो काफ़ी ज़्यादा क्लियर दिख रहा है, लेकिन ये फ्यूचर में क्या सब कुछ बेहतर हो पाएगा ये पर्सन को नहीं समझ में आ रहा है। काफ़ी स्टक है, लेकिन यहाँ पे मैं देख पा रही हूँ कि इनकी इमेजिनेशंस काफ़ी अलग हैं, काफ़ी ज़्यादा अलग हैं। आप कुछ और सोचोगे तो ये पर्सन कुछ और सोचेंगे। यहाँ पे आप दोनों का जो आ, बात करना है या आप दोनों का जो एक आ, जो है आ, जैसे कि आप दोनों की जो अटैचमेंट है ना वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, ठीक है, वो मुझे नज़र आ रहा है। ठीक, मुझे यहाँ पे यही फील हो रहा है कि यस, रिश्ते को सही करना और रिश्ते को एक एक तरीके से सही तरीके से हैंडल करना ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, है ना। सो यहाँ पे मुझे यही दिख रहा है कि आप आपका जो रिश्ता है स्टक ज़रूर है, बट इसमें काफ़ी कुछ इम्प्रूव किया जा सकता है। आपके पार्टनर सोचते हुए, फील करते हुए दिखाई दे रहे हैं। प्रिंसेस ऑफ कॉइन्स का कार्ड एकदम से मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है आपके कार्ड में प्रिंसेस ऑफ कॉइन्स की एनर्जी के अनुसार से कि आप दोनों का जो रिश्ता है ना ये काफ़ी प्रोटेक्टिव एंड काफ़ी पॉजिटिव मुझे नज़र आ रहा है। ऐसा लगता है जैसे कि इस रिश्ते में काफ़ी कुछ हो सकता है, काफ़ी कुछ चीज़ें हो सकती हैं, काफ़ी कुछ चीज़ें बैलेंस हो सकती हैं, काफ़ी इसमें एक इम्प्रूवमेंट लाई जा सकती है, ऐसा मुझे नज़र आ रहा है। ठीक है, आपके पार्टनर आपको एज अ पर्सन ऐसे नॉर्मल पर्सन तो नहीं देखते हैं, बट यस ये जो पर्सन है आपको देखते हैं कि आप जो है इनके वाइफ या फिर इनके हस्बैंड हो। ठीक है, ये पर्सन की एनर्जी दिखाई दे रही है। ऐसा दिख रहा है जैसे ये पर्सन को आज शाम को काफ़ी ज़्यादा क्लियर वे में जानना था या जानना आ, आ, एक फील हो रहा था कि इनको जो है ना इस तरीके से, जिस तरीके से ये पर्सन की लाइफ कहीं भी जा रही है तो उस दिशा में कहीं भी कैसे चली जाएगी। रोकना तो इनको होगा, थामना तो इनको होगा, इनको कंट्रोल में करना होगा। सो ये पर्सन उस चीज़ को जो है ना काफ़ी ज़्यादा करते हुए मुझे दिखाई दे रहे हैं। ठीक है, मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि यहाँ की एनर्जी के अनुसार से काफ़ी ज़्यादा फील हो रहा है, काफ़ी ज़्यादा एकदम से आ, जो होता है ना कि अचानक से फील होना, सो ये एनर्जी फील हो रही है मुझे। सो यस, मुझे ऐसा फील हो रहा है, ऐसा दिख रहा है। नाइट ऑफ कॉइन्स की एनर्जी, नाइट ऑफ कॉइन्स की भी एनर्जी काफ़ी क्लियर वे में दिखा रही है। नाइट ऑफ कॉइन्स की एनर्जी एंड द लवर्स की energy, very nice, very very nice. So yes, ये जो पर्सन है यहाँ की एनर्जी के अनुसार से मुझे नज़र आ रहा है कि आपके जो पार्टनर है ना, देखिए ये जो पर्सन है नाइट ऑफ कॉइन्स की, यानी कि धीरे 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 अपने कदमों को आगे बढ़ा रहे हैं, है ना, धीरे धीरे अपने आप को आगे बढ़ा रहे हैं, धीरे धीरे अपने आप को आगे लेकर के जा रहे हैं और सारी फीलिंग्स, सारे सिचुएशंस को ये पर्सन सही करना चाहते हैं। मैं देख पा रही हूँ कि धीरे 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 करके, है ना, लाइफ को जो जो कहते हैं ना कि हैप्पीनेस की तरफ लेके जाना, सो वो हैप्पीनेस की तरफ आपके पार्टनर लेके जाना चाहते हैं। देखिए ये पर्सन कमिटमेंट ले करके ही आपकी लाइफ में वापस आना चाहते हैं। ये पर्सन विदाउट कमिटमेंट या फिर ऐसे टाइम पास करने के लिए ये पर्सन वापस नहीं आना चाहते हैं। आपको ये पर्सन ऐसे धोखा तो नहीं दे सकते हैं ना। सो यहाँ पे मुझे काफ़ी ज़्यादा क्लियर वे में दिखाई दे रहा है। ठीक है, सो यहाँ चलिए देखते हैं आपके पार्टनर का और भी देख लेते हैं क्या है, क्या निकल रहा है, क्या बन रहा है। देखते हैं फ्यूचर, फ्यूचर क्या हो सकता है इनके पार्टनर के साथ मेरे व्यूवर्स का।
Okay, okay, seven of cups, four of cups, king of wands, knight of cups and uh, मेरे पास है three of wands. Okay okay, bottom of the deck है the hanged man. Okay, so again मैं कहूँगी कि ज़िंदगी काफ़ी स्टक है, काफ़ी ज़्यादा स्टक है। ज़िंदगी में काफ़ी कुछ चीज़ें देखने को मिली हैं आपको भी, आपके पार्टनर को भी, है ना। दोनों को ही ज़िंदगी में काफ़ी कुछ चीज़ें देखने को मिली हैं। काफ़ी एक जो कहते हैं ना कि अनएक्सपेक्टेड है ना, तो वो अनएक्सपेक्टेड में देख पा रही हूँ आप दोनों के रिश्ते में। अनएक्सपेक्टेड चीज़ें, अनएक्सपेक्टेड बातें, है ना, बहुत सारी चीज़ें जो हैं अनएक्सपेक्टेड हैं। सो yes, मुझे नज़र आ रहा है आप दोनों के रिश्ते में अनएक्सपेक्टेड तरीके से सब कुछ सब कुछ आ, आ, जो है सही होना, वो चीज़ें मुझे नज़र आ रही हैं। सेवन ऑफ कप्स की एनर्जी, द लवर्स की एनर्जी एकदम से काफ़ी ज़्यादा क्लियर है। देखिए ये पर्सन थोड़ा सा कंफ्यूजन में तो रहेंगे आगे भी, बट ये पर्सन को आगे जाके क्लैरिटी आ जाएगी कि आप इनसे प्यार करते हैं और ये आपसे प्यार करते हैं। दोनों एक दूसरे से प्यार करते हैं, दोनों एक दूसरे के लिए फ़ील करते हैं और दोनों एक दूसरे को काफ़ी ज़्यादा पसंद करते हैं, दोनों एक दूसरे के ऊपर ट्रस्ट करते हैं। सो ये ट्रस्ट का मेन पंगा है यहाँ पे, ठीक है। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि ट्रस्ट का मेन पंगा है और ट्रस्ट को लेकर के ही बहुत सारी चीज़ें हो रही हैं। ट्रस्ट होना चाहिए रिलेशनशिप में, ट्रस्ट है तो सब है, रिश्ता है तो अच्छा है। रिश्ते में काफ़ी कुछ चीज़ें जो है ना यहाँ पे होनी चाहिए जो कि हो रही हैं। मुझे जहाँ तक दिख रहा है कि देखिए फ्यूचर में भी ये पर्सन आएंगे आपके पास, बहुत मैच्योर होकर के आएंगे, बहुत ही ज़्यादा मैच्योर होकर के। ऐसा लग रहा है जैसे कि इस पर्सन ने अपनी गलती से, एक एक गलती से बहुत कुछ सीखा है, एक एक गलती से ये पर्सन काफ़ी कुछ सीखने वाले हैं। एक एक गलती से होता है ना कि हमें अंदाज़ा हो जाता है कि हम ये गलती करेंगे तो फिर ये ना हो जाए, फिर वो ना हो जाए, है ना। तो एक एक दिल दिमाग में रहेगा कि गलती नहीं करनी है, अब बिल्कुल भी गलती नहीं करनी है। सो yes, मुझे ऐसा फील हो रहा है कि आप दोनों के रिश्ते में ना काफ़ी कुछ बदलाव, काफ़ी कुछ ऐसी एनर्जी दिख रही है जो कि अनएक्सपेक्टेड है, ठीक है। सो मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है किंग ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी, गाइड करें एंजल्स, सिक्स ऑफ कॉइन्स की एनर्जी, किंग ऑफ वॉन्ड्स के साथ सिक्स ऑफ कॉइन्स की एनर्जी है, सिक्स ऑफ कॉइन्स की एनर्जी। ओके, सो मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है आपके कार्ड्स में कि आपके और आपके पार्टनर की एनर्जी सिक्स ऑफ कॉइन्स की एनर्जी है, यानी कि आपके और आपके पार्टनर की एनर्जी में काफ़ी ज़्यादा चेंजेस या कहें तो आएंगे। और ये पर्सन जो अपने बार बार बिजनेस पे, बार बार अपने फैमिली पे ज़्यादा जो है फोकस करते थे, अब कहीं ना कहीं वो जो है अब आपके ऊपर फोकस करने वाले हैं। क्योंकि मानना इनका ऐसा है कि फैमिली भी है लेकिन आप भी हो, उसमें आपकी भी इन्वॉल्वमेंट है, आप इनमें आप आपका जो है ना एक आपका जो है ना एक बहुत ज़्यादा रोल है इस रिलेशनशिप में, ठीक है। सो वो दिख रहा है मुझे, काफ़ी अच्छी एनर्जी, काफ़ी अच्छी फीलिंग्स मुझे नज़र आ रही है, ठीक। ऐसा दिख रहा है जैसे कि इस पर्सन को बैलेंस करना है, सब कुछ बैलेंस करना है, रिश्ते को बैलेंस करके, लाइफ को बैलेंस करके तभी रहना है, है ना। Knight of cups, five of cups, ठीक है। ये पर्सन को आगे बढ़ना है रिश्ते में, इस पर्सन को आगे बढ़ना है इस रिश्ते में, इस पर्सन को बहुत ज़्यादा आगे बढ़ना है इस रिश्ते में, बहुत ज़्यादा क्लैरिटी होनी चाहिए और इस रिश्ते में काफ़ी कुछ होना चाहिए, ठीक है। यहाँ पे दिख रहा है कि इस रिश्ते में सिर्फ इमोशंस रहे नहीं चलेगा, इस रिश्ते में सिर्फ फीलिंग्स रहे बिल्कुल भी नहीं चलेगा। तो यहाँ पे दिख रहा है कि इस रिश्ते में इक्वल गिव एंड टेक रहे तब जाके चलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे दिख रहा है कि एक मायूसी, एक उदासी तो दिख रही है, लेकिन साथ ही साथ इस फ्यूचर में अगर मैं देखूँ आप आगे बढ़ते हो तो मुझे लगता है कि ये जो इंतज़ार करना है आपका, यस, ये काफ़ी अच्छा साबित होगा, काफ़ी सही साबित होगा, काफ़ी रियल साबित होगा। मैं देख पा रही हूँ कि यहाँ पे आपको रियलिटी देखने को मिलेगी। देखो, इंतज़ार तो आपको करना पड़ेगा, फ्यूचर में भी मैं देख पा रही हूँ आपको इंतज़ार करना पड़ेगा, इंतज़ार के अलावा और कोई ऑप्शन नहीं है आपके पास, ठीक है। सो ओवरऑल रीडिंग में यही दिख रहा है मुझे आपके कार्ड्स के अनुसार से। सो ये है आपकी रीडिंग, आज की रीडिंग। आई होप रीडिंग आपके साथ रेजोनेट की होगी। सो रेजोनेट की है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और क्लासेस स्टार्ट होने वाली हैं, सो जल्दी से जल्दी इनरोल कर लीजिए, जल्दी से जल्दी इनरोल कर लीजिए, ठीक है, क्योंकि ये जो क्लासेस हैं हमारी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो चलिए फिर मिलते हैं आपसे फिर से किसी नई रीडिंग में, तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और खुश रहिए। Bye bye.